अल्राइट गाइस तो इस वीडियो मैं आपको बताऊंगा पिक्स जॉन एप्लिकेशन के बारे में ये एप्लिकेशन क्या है इसे किस तरीके से यूज कर सकते हैं बागी सारी बातें इसी वीडियो में जानेंगे तो सबसे पहले जान लीजिए ये application क्या है दोस्तों ये एक ऐसा application जहां पर आप photo editing कर सकते हैं photo white कर सकते हैं, neon effect लगा सकते हैं साथ ही neon cartoon बगएरा आप इस application के जरीए बना सकते हैं और भी ज़्यादा काफी option देखने को मिल लाएंगी वीडियो में हम जानेंगे वैसे वीडियो को भी तक लाइक नहीं किया है तो भी वीडियो को लाइक कर देना साथ में चैनल को भी subscribe कर लेना तो चलिए आज इसका माल की वीडियो को start करते हैं तो प्ले स्टोर से आपको ये download कर लेना है मैंने पहले से ही download कर रखा है तो direct यहां से मैं इसे open कर देता हूँ दोस्तों application को open करने के बाद इस type का interface आ जाता है यहां पर आपको तीन option देखने को मिल जाएंगे जैसे face white, neon effect and neon cartoon आपको जैसी भी photo edit करना आपको यहां पर click कर देना है जैसे मुझे face white करना है तो भाई यहां पर मैं click कर देता है और दोस्तों free application है तो यहां पर advertisement बगेरा आज आएगी तो यहां से हम इसे cut भी कर देंगे फिर दोस्तों कुछ ऐसा option आ जाता है यहां पर लिखा face glow करना है sign glow करना है या फिर white brush आपको यहां पर photo पर चलाना है तो यहां पर मैं face glow करना चाहता हूँ तो यहां पर click कर देता हूँ और यहां पर मैंने click किया तो इस type का interface आ गया अब यहां पर देख सकते face glow का option आ गया है अब दोस्तों आप सोचेंगे photo edit कहां से करना है तो यहां पर यूट्यूब पर भी आपको videos मिल जाएंगी जहां पर आपको बताया जाएगा कि इस पर photo edit नहीं हो पाएगी लेकिन दोस्तों यहां पर मेरे में option आ गया है आप यहां पर देख सकते हैं और आप भी download करेंगे तो ऐसा option वहां पर आ जाएगा तो यहां पर select photo पर मैं click कर देता हूँ और click करने के बाद एक photo आपको ले लेनी है जिसे आपको edit करना है तो photo लेने के बाद मिलता हूँ मैं आपसे तो यहां पर मैंने photo पर click कर दिया तो एक advertisement आ गई है आप screen पर भी देख सकते हैं तो यहां उपर की side में cut वाला option मिलेगा यहां पर हम cut कर देंगे तो देख सकते हैं यहां पर photos बगएर हमारी edit हो गई है अब दोस्तों यदि आपको इसे gallery में save करना है वो कैसे करेंगे जान लीजिए यहां पर आपको save photo का option मिलेगा आपको यहां पर click कर देना है और भाई जैसे ही आप click करेंगे तो इस type का interface आ जाएगा यहां पर fix zone application के थुरू यहां पर आपको काफी ज़्यादा task देखने को मिल जाएंगे जैसे 6 task यहां पर मिल जाएंगे आपको इन्हें complete करना होगा जैसे कि इनके website open करके और back करने देनी होगी यहां पर आपको 4 option में यही करना होगा बाकी 5 पर आपको यहां पर 2 application डाउनलोड करना होगा और तो 6 वाले option पर आपको इस application को मतलब fix zone application को 5 star की rating देनी होगी तब जाके आप इस application से photo यहां से save कर पाएंगे दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे यह application कैसे use करना है अब बात आती है यह application real है या फिर fake है तो भाई यह application पर आप इतना ज़्यादा काम करके इनका देंगे तब जाके आप यहां से photo edit कर पाएंगे दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे यह application real है या फिर fake है दोस्तों वीडियो पसंद नहीं होते वीडियो को like कर देना सांत मैं चैनल को भी subscribe कर लेना क्योंकि मैं आपके लिए इसी type की धमाकेदार वीडियो लाता रहता हूँ वैसे मेरी मुलाकात होगी आप से फिर किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ तब तक लिए thanks for watching and take care बाद